बोले शम्मेशिकरजी शिद्रक्षेत्र की जै, अनन्तानन्त सिद्ध परमेश्टी भगवान की जै, आचारेशियादी सागरजी महाराज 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 की द्वाद शांग जिन्वानी मता की जए। वर्तमान में इस कली काल में हमारे दिगंबर संतों का शमागम मिलना, उनका दशन, उनका सद्वोधन हमें मिलना ये बहुत ही स्वभाग्य, महाभाग्य की बात हैं। इसी आचार्य आदिशागर जी की परमपरा में 4 पथा चार्य आचार्य शुनिल सागर जी महाराज जी जो आज 25 वा रजटमोस्व के इस उपलक्ष में आज 25 वर्ष से सहियम की साधना में रत हैं जो 5 आचारों का पालन करने वाले 36 मुल्गुण के धारी रतनत रहे के पालन क परने वाले आचारिय शुनिल सागर जी के श्री चर्णों में हमारा भारंबात्री भक्ति पूर्वक नमोस्तु भगवन नमोस्तु नमोस्तु आज सनमारग दर्शक गुरों के वचन रुपी दीपक नहीं होता तो आज व्यक्ति मुहांदकार में अपने सनमारग को पैचान नहीं सकता था आज इस परमपरा में सारे गुरों की देन है उन गुरों के आश्रवास से आचारिय सुनिल सागर जी महराज जी चत्युच पठाचारि के पदपर आशिन होकर के श्वपर कल्यान काली बने हुए हैं हम तो यहीं चाहते हैं कि आचारिय श्री दीर घायू रह स्वश्टर हैं स्वख के साथ में पर के कल्यान के लिए विशेश आप पुरिशाराником से हमें भी मार्ग दिशन करते रहें क्योंकि आज गुरू हैं तो आज वरत नियम सैयम की भावना स्रावकों में भी बन सकती हैं और सादों में भी आगे बढ़ सकती हैं तो आज आपने अपने स्वक के कल्यान के साथ में इतने स्वाध्याय के माध्यम से गुरों के आशिरवात से कितना विशाल शंग को ले करके आज आप जगे जगे जेन धर्म की प्रभावना कर रहे हैं और अनेक भव्यात्माओं को सनमार्ग में ला करके उनके आत्मा का भी कल्यान के लिए आप मार्दक्ष बने हुए हैं ऐसे आचारे शी सुनिल सागर जी महाराजी जो सियाशन पे आरूर हैं तो हमें तो लगता हैं कि आचारे शनमती शागर जी ही साक्षाद विराजमान हैं तो ऐसे सनमत्य सागर जी इतनी तपश भी हमारी आचारे आदिशागर जी महाराजी की परंपरा तपश्या परंपरा रही हैं, आदिशागर जी महाराजी भी साथ दिन में एक बार आहार करते थे, वो भी एक वस्तु का आहार करते थे, ऐसे आचारे आदिशागर जी महावी क इस प्रकार के जो मार्ग दिशक बने हुए हैं और उनका सभी मिल करके हम सब एसे गुरू का गुणानोवात करें गुरू का गुणानोवात करने से हमारा भी सयम का मार्ग प्रसस्त होता है जीवन में सयम बहुत जरूरी हैं सयम वो पतवार है जो भाव भाव के समुद्र को पार कराने वाला होता है सयम एक एसा कवच है जो विशयवाशना कशायों को बाणों को अंदर घुसने नहीं देता है ये सयम सयम एक एसा तपस्या है जो व्यक्ति को काच से कांचन बना देता है ये सयम एसे आलोकी जीवन के कोने को आलोकित करने वाला एक मिशाल है तो ऐसे सयम हमारे जीवन का स्रिंगार है ऐसे सयमित जीवन को जीने वाले आज 25 वर्षों से अपनी सयमित जीवन में आगे बढ़ते जा रहे हैं और स्वपर कल्यान कारी बने हुए है ऐसे आचारेशी शुनिल सागर जी महाराजी का हम सब 25 वारजत मौशव बड़े भक्ति के साथ में करें गुणानुवाद करें क्योंकि इटों को चुनने से मकान बनता है धागों को बुनने से परिधान बनता है और गुणों को गुणने से व्यक्ति एक दिन गुणवान और सच समागम में रहने वाला व्यक्ति एक दिन शंत बनता है तो ऐसे गुणों का गुणानुबात करें संतों के सानिध्य में रहें तो हमारा जीवन भी सयमित बनें सयम हमारे जीवन का स्रिंगार है सयम हमारे जीवन की भुमी पर ठोस भुमी है तो ऐसे सयम को हम भी प्रति नमोस्तु और हमारा भी त्री भक्ति पूर्वक गुरुदे के चर्णों में हमारा भारंबार नमोस्तु त्री भक्ति पूर्वक और जितने भी विशाल संग है मुनि आरिका उनको भी मेरे क्रम से नमोस्तु बंदा में करते हुए हम आचारे शिशुलेल सागरजी के स्री चर्ण में अपनी भक्ती भाव से विन्यांजली अर्पित करती हूं कि गुरुदेव मुझे भी आशिरवात प्रदान करते रहना थाकि आपके जैसे जो हम बनें आपके पद्द चिन्नों पर चलें और जो मैंने दिक्षा लियां, आरी का दिक्षा तो उस दिक्षा का लक्ष बनाया है, वो लक्ष हमारा पूरा होवे, गुरु का आशिरवात बहुत जरूरी है, गुरु के आशिरवात से ही व्यक्ति आगे बढ़ सकता है, तो आप हमारे पर भी कुरुपा दश्टी बनाए रखें और आप विशाल शंक के साथ में शाष्वत तेतरा सम्मेशिकरजी की पावन भुमी पर पदारें ये हमारी सुब भावना है ताकि आपका दर्शन प्रती दिन हम कर सकें अभी तो भावनाओं से प्रती दिन हम करते ही हैं परन्तु शाक्षा दर्शन करके आपकी मंगल परवानी सुन करके हम भी अपने जीवन में सैयम में आगे बढ़ें ऐसी सुब मंगल भावनाओं के साथ में हमारे गुरुदेव दीर घायू रहे स्वस्ट रहे स्वपर कल्यान कारी बने और जो लक्ष आपने बनाए हाए वो लक्ष आपका पूरा होए ऐसी सुब मंगल पर शंतो की जये